एलो फ्रेंट्स, मेरा नाम जगविंदर है, चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि सब्नेटिंग और सुपर्नेटिंग के बीच में क्या डिफ्रेंस है? इस वीडियो में हम सबनेटिंग और सुपरनेटिंग के बीच के अंतर को तो जानेंगे ही साथ सुपरनेटिंग को और किस-किस नाम से पुकारा जाता है ये भी जानेंगे इसके साथ साथ सुपरनेटिंग की ज़रूरत हमें क्यों पड़ी और उसके बेनिफिट्स के बारे में भी जानेंगे चलिए शुरुआत करते हैं सबनेटिंग से सबनेट यानि के बड़े नेटवर्क्स या आईपी अड्रेस रेंज को small logical networks में divide करने के method को सबनेटिंग कहा जाता है हम अपने आईपी ड्रेसिंग और सबनेटिंग सीरीज में सबनेटिंग के बारे में बहुत डिटेल में discuss कर चुके हैं और सबनेट को कैसे create किया जाता है ये भी सीख चुके हैं मान लिजे मेरा एक internet work है जिसमें हमारे पास 5 networks हैं और आईपी ड्रेसिस को save करने के लिए हम इन 5 networks में C class के अलग-लग IP addresses को use ना करके एक ही network के subnetworks create करते हैं तो मान लिजे मेरे पास एक IP address है 200.10.20.0 और इसका default mask C class का 255.255.255.0 इसमें से हमें 5 subnets create करने हैं तो subnets जो हम create करेंगे वो आपके सामने स्क्रीन पर हैं इसे कैसे calculate करना है इसके लिए आप subnetting video series को देख सकते हैं और ये calculated subnets को हम इस प्रकार 5 subnets के उपर assign कर सकते हैं चलिए अब जड़ा supernet के बारे में जान लें supernet की help से हम 2 या 2 से ज़्यादा IP networks या subnetworks को जिनका की common net mask, subnet mask या CIDR prefix हो उन्हें combine करके एक निया single network address create कर सकते हैं ये कैसे create करते हैं इसे हम तब समझेंगे जब हम supernet को calculate करना सीखेंगे तो इसकी definition से आप समझ गए होंगे कि ये subnetting का बिल्कुल उल्टा है यानि के छोटे networks को या subnetworks को combine करके आप एक निया और बड़ा network create कर सकते हैं supernet को industry में कई नामों से जाना जाता है जैसे कि supernetting, prefix aggregation, route aggregation या इसके इलावा route summarization तो जहां पे भी आपको ये terms दिखाई दें, आप इन्हें relate कर सकते हैं supernetting से या supernet से चलिए जानते हैं supernetting की जरूरत हमें क्यों पढ़ेगी supernet की जरूरत किसी भी company या organization को तब पढ़ सकती है जब कोई भी classful IP address उसकी जरूरत को पूरा न कर सके जैसे कि for example मा लेजे किसी organization के एक network में 500 hosts की जरूरत है यानि कि 500 hosts की तो उसके लिए हम C class का network address यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसमें हम सिरफ 254 maximum IP addresses या network addresses को यूज कर सकते हैं और इसके उपर B class में हम 65,534 addresses को यूज कर सकते हैं जो कि इस case में बहुत ज़्यादा होंगे यानि कि IP addresses की wastes बहुत ज़्यादा होगी तो यहाँ पे हम दो C class के addresses को combine करके उसके साथ CIDR prefix लगाके एक supernet create कर सकते हैं जिससे कि IP addresses की wastes को तो हम रोक ही सकते हैं साथ ही साथ हमारा purpose जो की 500 hosts को IP address assign करनेगा है वो भी fulfill कर सकते हैं आप घबराइए नहीं इसे कैसे calculate करना है और यह supernet कैसे create करना है इसे हम सीखेंगे अभी आप यह समझ लीजिए कि हमें इसकी जरूरत क्यों पढ़ेगी इसके इलाबा regional route aggregation को facilitate करने के लिए भी supernet की जरूरत पढ़ सकती है इसके लिए आप telephone networks का example ले सकते हैं telephone networks में हर area को एक अलग code दिया जाता है जैसे के इंडिया में Delhi को 011, Mumbai को 022 और इसी प्रकार के दूसरे areas को या cities को अलग-लग STD codes दिये हुए हैं international level पे भी सभी countries को ISD codes मिले हुए हैं अब अगर Delhi में बैठा हुआ कोई आदमी अपने telephone को use करके Mumbai call करना चाहता है तो वो Mumbai का number 022 और उसके बाद जो भी telephone number Mumbai का जहांपे वो call करना चाहता है उसे dial करता है तो nearest exchange सिरफ 02 को देखके उस call को transfer कर देती है Mumbai और उसके बाद की सारी responsibility Mumbai exchange की है कि उस call को destination तक कैसे connect किया जाए और Delhi exchange को यह जानने की ज़रूत नहीं है कि Mumbai का एक particular telephone number Mumbai के किस area में है तो इसी तरीके से इसे हम compare कर सकते हैं IP addresses के साथ पूरे world को five regional registries में divide किया गया है और उसी के according IP address allotment की गई है इन registries से internet service providers को और उसके बाद companies को supernet को हम क्यों use करते हैं इसे जानने के बाद चलिए इसके benefits को discuss कर लेते हैं तो इसका सबसे पहला benefit है कि इसकी help से organizations अपने network size को modify कर सकती हैं जैसे कि अभी मैंने आपको एक example में समझाया था कि दो C class के networks को combine करके हम एक नया supernet create कर सकते हैं इसके साथ साथ आपके routing devices जैसे की network routers या layer 3 switches के उपर जो memory requirements है या processor requirements है उसको भी minimize किया जा सकता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि supernet की वज़े से routers को बहुत सारे network addresses और उसके mask को अपरी memory में save नहीं करना पड़ता है बलकि वो supernet information को अपरी memory में save करती है और packets को effectively destination पे route कर देती है जिससे की processing power और memory uses को minimize किया जा सकता है और overheads को कम किया जा सकता है इसके इलावा supernet cidr coding scheme को use करता है जिसकी help से routing table entries को reduce किया जा सकता है आपको याद होगा cidr method में हम full mask ना लिखके forward slash लगाके जितनी bits on होती है यानि के net mask के bits यानि के जितने ones होते हैं उनको network address के साथ लिख देते हैं और वो ही mask को represent करती है इसकी help से आप IP address spaces को conserve कर सकते हैं यहाँ पर मैं आपको एक important बात बता दूँ कि supernet cidr address coding को use करता है इसका मतलब यह उनी routing protocols के साथ work कर सकता है जो cidr को support करते हो तो igp में जो routing protocols cidr को support करते हैं वो हैं ospf, eigrp और rip version 2 इसकी help से हम routers के memory storage और processing overheads को reduce कर सकते हैं इससे के हमारे routers और भी effectively work करते हैं question time चलिए आप मुझे question का answer दीजे आप मुझे बताइए कि हम supernetting किस-किस routing protocol में use कर सकते हैं आपकी options हैं A. RIP version 1, B. OSPF या फिर C. IGRP आप इस question का answer next 20 seconds में नीचे comments में ज़रूर type करें अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप like बटन को press करना न भूलें और नए वीडियो की information अपने mailbox में पाने के लिए channel पे subscribe करें तो इस वीडियो में हमने subnetting और supernetting के बीच में क्या difference है इसके बारे में जाना, इसके साथ साथ supernetting को किस-किस नाम से पुकारा जाता है और इसके क्या benefits हैं ये भी जाना तो इस वीडियो में इतना ही, thanks for listening